Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका केमिस्ट्री का जो क्वेश्चन नंबर हम 24 पढ़ रहे थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 24, जिसमें कुछ रंजक दिए थे, उन रंजकों का जो है संश्लेषण पूछा था, ठीक है। उनको सिंथेसाइज कैसे करना है, किस तरह से बनाना है और उनके उपयोग क्या है, ये पूछा गया था। तो अब तक हमने दो रंजक पढ़ लिए, आज हम बात करेंगे आपका थर्ड रंजक की, ठीक है, या डाई, जो कि आपका क्या है, कांगो रेड। क्या है आपका ये डाई है, ठीक है, कांगो रेड। इसके बारे में हम पढ़ेंगे, इसका सिंथेसिस कैसे होता है, इसके उपयोग क्या है, ठीक है, निर्माण और उपयोग, इन पर टिप्पणी लिखने को आपसे पूछा गया है, ठीक। तो हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ये आपका केमिस्ट्री का पोर्शन है और हम पढ़ रहे हैं Bsc 2nd semester के लिए। तो अब से हमने एक से 23 तक सब कंप्लीट कर लिए हैं। ये 24 क्वेश्चन है जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो इसमें हमने कुछ पढ़ लिया है, ठीक है। अब अब हम पढ़ेंगे कांगो रेड, ठीक है। क्या पढ़ना है, कांगो रेड। ये एक प्रकार का डाई है, इसको सिंथेसाइज कैसे किया जाता है, इसके उपयोग क्या है, ये हमने इसमें पढ़ना है, ठीक है, पूछा गया है। कांगो रेड यह एक सरल बेंजीन बिस एजो डाई है। कैसा है, सिंपल बेंजीन है और कैसा है, बिस एजो डाई है, ठीक है। क्या है, बिस मतलब क्या होता है आपका टू, ठीक है, मतलब इस पे दो एजो ग्रुप जो है आपके लगे होंगे। इसे टेट्रा एजोटीकृत, क्या कहते हैं इसको, टेट्रा एजो, एजो, एजोटीकृत बेंजीडीन को नेफ्थोनिक अम्ल से, इसको टेट्रा एजोटीकृत बेंजीडीन को नेफ्थोनिक अम्ल के साथ में क्या किया जाता है भाई, यहाँ पर देखो कुछ थ्योरी लिखी है, पहले हम इसको देख लेते हैं। दो अणुओं के साथ युग्मन क्रिया द्वारा बनाया जाता है, ठीक है, किसके द्वारा बनाया जाता है, दो अणुओं द्वारा युग्मन क्रिया विधि द्वारा इनको बनाया जाता है। इस प्रकार प्राप्त नीली डाई को सोडियम क्लोराइड के साथ अभिकृत कराकर इसका डाई सोडियम लवण प्राप्त करते हैं, जो कि लाल रंग का होता है। अब क्या करते हैं, पहले हमने क्या मिल गया, क्या मिल जाएगा आपको, जो है किस किस का हमने रिएक्शन करनी है, देखो छोटा कर यहाँ पर टेट्रा एजोटीकृत बेंजीडीन को किसके साथ, नेफ्थोनिक अम्ल के साथ, ठीक है। टेट्रा एजोटीकृत बेंजीन को आपको नेफ्थोनिक अम्ल के साथ में क्या करना है, ट्रीट कराना है, ठीक है। इन दोनों की आपस में रिएक्शन कर दो, पहले देख लो क्या है आपका एजोटीकृत बेंजीन और बेंजीडीन नेफ्थोनिक अम्ल। तो यहाँ पर अगर हम बात करें एजोटीकृत बेंजीन की, ठीक है, या कहते हैं इसको टेट्रा एजोटीकृत बेंजीन या बिस डाई एजोटीकृत, तो ये हो जाएगा आपका बिस डाई एजोटीकृत।
एजोटाइज्ड, ठीक है, बिस डाई एजोटाइज्ड, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, इसी को हम कहते हैं बिस डाई एजो-, एजोटीकृत या टेट्रा एजोटीकृत। अब इसकी रिएक्शन किससे करना है, करवानी है, नेफ्थोनिक अम्ल, ठीक है, किससे, नेफ्थोनिक अम्ल के दो अणुओं से या दो मॉलिक्यूल आपको नेफ्थोनिक अम्ल के चाहिए होंगे। एक मॉलिक्यूल आपका ये हो जाएगा एंड दूसरा मॉलिक्यूल आपका कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके दो मॉलिक्यूल हैं किसके, नेफ्थोनिक अम्ल के, ठीक है, नेफ्थोनिक अम्ल, अम्ल। तो दो मॉलिक्यूल आपके हो गए नेफ्थोनिक अम्ल के, और एक क्या है आपके पास, बिस डाई एजोटीकृत, ठीक है, बिस डाई एजोटीकृत बेंजीडीन। तो इन दोनों की जब आप रिएक्शन करोगे तो आपको क्या मिलेगा, इन दोनों की रिएक्शन पर क्या मिलता है, जो एक डाई होता है, ठीक है। इस प्रकार नीली डाई को प्राप्त किया जाता है, इसे कहते हैं सोडियम क्लोराइड के साथ में। फिर उसकी रिएक्शन कर देंगे, फिर क्या होगा, एक लवण प्राप्त होगा जो कि लाल रंग का होता है, ठीक है। कैसे रंग का होता है, लाल रंग का होता है। ये किस तरह से बनेगा देखो, इन दोनों की जब हमने रिएक्शन की थी, ठीक है, किसकी, ये दो आपके पास है नेफ्थोनिक अम्ल और क्या है, डाई एजोटीकृत बेंजीडीन। तो इन दोनों की रिएक्शन करने के बाद क्या होगा, जो आपका डाई एजोटीकृत बेंजीन है इस पे लास्ट जो आपके सीएल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है, इसके जो बाहरी टर्मिनेट है यानी कि अं-, सबसे अंत वाले जो कार्बन है उनसे आपका एन टू सी एल लगा हुआ है, और जो आपका नेफ्थोनिक अम्ल है इसका हाइड्रोजन और इसका सी एल, ठीक है, और इसी तरह से आपका इसका हाइड्रोजन और इसका सी एल, यानी कि ये एच सी एल की फॉर्म में आपके बाहर निकल जाएंगे। और क्या होगा, ये जो नाइट्रोजन है ये वाला नाइट्रोजन यहाँ से आपका इस तरह से लग जाएगा, ठीक है, यहाँ से आपका इस तरह से लग जाएगा। तो ये आपका क्या है, एन टू है, जिसको एन डबल बॉन्ड एन से प्रदर्शित कर दिया है, और इसको जहाँ से हाइड्रोजन हटाता है आपका वहां पर इसको क्या कर दिया, अटैच कर दिया, ठीक है, यहाँ का हाइड्रोजन हटा दिया इसके सी एल के साथ में, और एच सी एल आपका बाहर चला गया है, ठीक है। तो ये हो गया, मतलब इसमें एच सी एल आपका निकल रहा है और एन ए सी एल यूज हो रहा है। अब क्या करना है, इसमें एन ए सी एल आपको यूज करना है। इसमें एन ए सी एल आपको जब यूज करोगे तो क्या होगा, जो आपका सल्फोनिक ग्रुप है, ठीक है, H S O three, H S O three है, इसमें से आपका हाइड्रोजन निकल जाएगा और एच सी एल यहाँ से भी आपका निकल जाएगा, और क्या बन जाएगा आपका, जो एन ए बचेगा, ठीक है, यहाँ से क्या मिलेगा, एन ए प्लस और सी एल माइनस, ठीक है, ये यूज होगा अब इस वाली क्रिया में। तो इसका यूज किस तरह से होगा, ये हो जाएगा आपका एन ए प्लस और सी एल माइनस, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो आपका सल्फोनिक ग्रुप लगा हुआ है एस ओ थ्री एच, यहाँ का आपका एक हाइड्रोजन हट जाएगा H plus की फॉर्म में, ठीक है, और इस पर ऑक्सीजन पर कैसा आ जाएगा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक, H plus और क्या हो जाएगा एस ओ थ्री माइनस। अब यहाँ का जो आपको एन ए प्लस मिलेगा, ठीक है, ये एन ए प्लस कहाँ आ जाएगा आपका एस ओ थ्री माइनस के साथ में आ जाएगा, ठीक है, N A plus S O three minus के साथ में आपका आ जाएगा। यहाँ पर भी इसका भी एन ए प्लस आपका कहाँ आ जाएगा, एस ओ थ्री माइनस वाले बचे हुए पार्ट के साथ मिल जाएगा, तो क्या हो जाएगा एस ओ थ्री एन ए, क्या हो जाएगा एस ओ थ्री एन ए, जो आपके सोडियम का लवण बन जाएगा, क्या बन जाएगा, सोडियम का साल्ट बन जाएगा रेड कलर का, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर कुछ इस तरह से जो है बन जाएगा, ठीक है, क्या बन जाएगा भाई, यहाँ पर क्या आ गया आपका एस ओ थ्री एन ए, क्या आ गया एस ओ थ्री एन ए। पहले क्या था यहाँ पर आपका एस ओ थ्री एच था, ठीक है, तो एच रिप्लेस हो गया किससे आपका सी एल के साथ में, ठीक है, सी एल के साथ में एच चला गया यहाँ से, ठीक है, तो प्लस साथ में इसका क्या बन जाएगा भाई एच सी एल बाहर निकल जाएगा, बात खत्म। और जो आपका बनेगा ये क्या होगा, डाई सोडियम लवण। कैसा है आपका डाई सोडियम, यानी कि एक सोडियम आपका ये लगा हुआ है और दूसरा सोडियम ये लगा हुआ है, दो सोडियम लगे हुए हैं, इसलिए इसको कह दिया है डाई सोडियम लवण, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा आपका डाई सोडियम लवण, जिसका रंग कैसा होता है लाल, ठीक है, कैसे रंग का होगा ये रेड कलर का होगा, ठीक है। तो इस तरह से इसका जो है सिंथेसिस हो जाता है। भाई दो अणु हमने मिला दिए थे, ठीक है, नेफ्थोनिक अम्ल के, इनका युग्मन क्रिया द्वारा बनाया गया था, ठीक है, डाइसोडियम लवण। इस प्रकार नीली डाई को डाइसोडियम, इस नीली डाई को सोडियम क्लोराइड के साथ अभिकृत कराकर इसका डाइसोडियम लवण प्राप्त कर लेते हैं। अब हमने क्या करा था भाई, जो आपका मिला था उसका हमने किसके साथ रिएक्शन कर दिया था, जो आपका सोडियम क्लोराइड के साथ में हमने क्या कर दिया था, इसकी अभिक्रिया करा दी थी, ठीक है। और फिर आपका जो बचा हुआ था उसका हमने क्या करा दिया, डाइसोडियम लवण आपका जो है यहाँ पर आपका बच के आया, ठीक है, क्या आया है डाइसोडियम लवण, ठीक है। कह रहा है जो कि लाल रंग का होता है, कैसा होता है, इसका रंग कैसा होता है आपका रेड कलर का होता है, ठीक है। उपरोक्त लवण में कॉटन को सीधे रंगने की क्षमता होती है। ये जो आपका लवण है डाइसोडियम साल्ट, ये कॉपर को सीधे रंग सकता है, यानी कि इसमें किसी अन्य पदार्थ जैसे क्रोमोफोर, ऑक्सोक्रोम, इनकी आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। तो सीधे रंगने की क्षमता रखता है ये। यह लाल लवण अम्लों के प्रति काफी सुग्राही होता है, ठीक है, लाल लवण अम्लों के अम्लों के प्रति काफी सुग्राही होता है। प्रबल खनिज अम्ल की उपस्थिति में लाल रंग, ठीक है, प्रबल प्रबल क्या है आपका खनिज अम्ल, ठीक है, कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग आपका खनिज अम्ल होगा, उसकी उपस्थिति में लाल रंग गहरे नीले रंग में बदल जाता है। जो आपका लाल रंग होगा वो किसमें बदल जाएगा, गहरे नीले रंग में बदल जाएगा, ठीक है, किसकी उपस्थिति में, प्रबल खनिज अम्ल की उपस्थिति में।
यह रंग परिवर्तन अनुसार अनुनाद के आधार पर संरचना परिवर्तन के कारण होता है। अब ये जो रंग इसमें परिवर्तन हो रहा है कि लाल रंग से कहाँ पहुँच गया, नीले रंग में, ये रंग किसके कारण हो रहा है, ये हो रहा है आपका अनुनाद के आधार पर, ठीक है, यानी कि अनुनाद संरचना में क्या हो रहा है, इसका परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, इसी आधार पर इसका रंग परिवर्तन होता है। कह रहा है जिसकी व्याख्या निम्न अनुसार दी जा सकती है। तो ये जो आपका अनुनादी संरचनाएँ हैं वो आपकी कुछ इस तरह से दे रखी हैं, ठीक। क्या था यहाँ पर आपका एन एच टू लगा हुआ है, यहाँ पर आपका क्या लगा हुआ है, एस ओ थ्री एच लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर भी आपका क्या था भाई, एस ओ थ्री एच था, ठीक है, क्या था, एस ओ थ्री एच, और यहाँ पर आपका एन एच टू है, ठीक, सेम बना हुआ। अब क्या करना है इसमें आपको अनुनादी संरचना है, मतलब कि जो आपका डबल बॉन्ड है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड क्या करेगा, रोटेट करेगा या डीलोकलाइजेशन होगा आपका पाई इलेक्ट्रॉन का। तो मान लो जो आपका नाइट्रोजन पे एक लोन पेयर रहता है, ये रिंग की तरफ शिफ्ट होगा, ठीक है, नाइट्रोजन पे जो लोन पेयर रहता है वो रिंग की ओर शिफ्ट होगा, और रिंग का जो पाई बॉन्ड होता है वो आपका नाइट्रोजन के सिंगल बॉन्ड यानी कि नाइट्रोजन पे नाइट्रोजन की तरफ शिफ्ट होगा, और नाइट्रोजन के बीच में जो आपका डबल बॉन्ड है वो आपका अगले वाले नाइट्रोजन पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि ये वाले जो इलेक्ट्रॉन है और ये जो बॉन्ड टूटा है आपका, तो यहाँ पर कैसा आ गया आपका प्लस का चार्ज, यहाँ पर कैसा आ गया, यहाँ पर आपका आ गया माइनस का चार्ज, यहाँ कैसा आ गया प्लस का चार्ज। तो अब यहाँ पर आपका बॉन्ड बन जाएगा। अभी नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में आपका क्या हो गया, बॉन्ड बन गया, ठीक है। अब नाइट्रोजन पे दो हाइड्रोजन पहले से हैं, दो बॉन्ड बना लिए, तो नाइट्रोजन पे अब कैसा आ जाएगा, अभी प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक। जितने नाइट्रोजन तीन बॉन्ड बनाता है लेकिन चार बना रहा है तो उस पर कैसा आ जाएगा, एक प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक। अब क्या होगा, ये बॉन्ड टूटा, अब यहाँ कैसा आ गया आपका माइनस का, ठीक है। और ये बॉन्ड जब टूटेगा तो यहाँ पर कैसा आ जाएगा आपका प्लस का चार्ज, यहाँ पर कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर अब ये इस वाले कार्बन और इस वाले नाइट्रोजन के बीच में भी आपका एक बॉन्ड बन जाएगा। तो ये वाला आपका बॉन्ड बन गया नाइट्रोजन और इस वाले कार्बन के बीच में, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, ये वाला बॉन्ड टूट गया, तो यहाँ क्या बचेगा भाई, सिंगल बॉन्ड बचेगा। कैसा बचेगा, सिंगल बॉन्ड, और इस पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज आ जाएगा, ठीक। और यहाँ से आपका जो हाइड्रोजन निकलेगा प्लस की फॉर्म में, वो आके आपका यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है। और इस पे कैसा आ जाएगा, एस ओ थ्री माइनस का चार्ज आ जाएगा। सेम कंडीशन आपकी इस वाले भाग में होगी इसी तरह से, ठीक है। जो लोन पेयर था नाइट्रोजन का वो कहाँ आएगा, बेंजीन की तरफ, और डबल बॉन्ड आपका कुछ इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि इसके बीच में नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में आपका डबल बॉन्ड जो है बन जाएगा, और नाइट्रोजन पे कैसा आ जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो बॉन्ड था, अब ये वाला बॉन्ड इधर टूटेगा और ये वाला बॉन्ड आपका इधर टूटेगा, ठीक। तो क्या होगा, यहाँ पर आपका एक बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, डबल बॉन्ड आपका यहाँ पर बन जाएगा, और ये बॉन्ड आपका टूट चुका है, यहाँ पर बॉन्ड नहीं है, ठीक है। तो ये बॉन्ड आपके यहाँ पर डबल बॉन्ड बन जाएगा, और ये वाला बॉन्ड आपका कुछ इस तरफ टूटेगा, तो यहाँ पर टूट रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ केवल सिंगल बॉन्ड रह जाएगा, ठीक है, सिंगल बॉन्ड आपका यहाँ पर रह जाएगा। और इस पर कैसा आ जाएगा, इस पर आपका आ जाएगा माइनस का चार्ज, ठीक है। जब माइनस का चार्ज आपका आ जाएगा तो क्या होगा, इसका जो हाइड्रोजन बचा होगा, ठीक है, इसका हाइड्रोजन आके आपका यहीं पर लग जाएगा, ठीक है।
कहाँ लग जाएगा आपका, नाइट्रोजन से आके आपका लग जाएगा। तो ये था, था आपका resonance structure, resonating, resonating structure यानी कि अनुनादी संरचना। तो इसी के कारण जो है ये रंग को प्रदर्शित करता है, ठीक है, या रंग में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। अब कैसा हो गया, ये नीले रंग का हो गया, ठीक है। पहले कैसा था, लाल रंग का, और लाल रंग से कहाँ पहुंच गया, नीले रंग में परिवर्तित हो गया। वो किसके कारण हुआ है, इसमें जो अनुनाद देखने को मिल रहा है, ठीक है, अनुनाद मतलब लोकलाइजेशन ऑफ डबल बॉन्ड या डबल बॉन्ड का शिफ्टिंग, ठीक है, या पाई बॉन्ड का शिफ्टिंग हम कह सकते हैं। तो इसी के कारण जो है इसका रंग कैसा हो जाता है, अम्लीय माध्यम में नीला हो जाता है, ठीक है, लाल से नीला हो जाता है। इस अभिक्रिया में प्रयुक्त बेंजीडीन निम्न अनुसार बनाई जाती है। अब यहाँ पर जो आपका बेंजीडीन युक्त हुआ है ऊपर अभिक्रिया में, तो उसकी हम रिएक्शन या उसको हम किस तरह से बनाते हैं, ठीक है, वो दिखाया गया है। तो ये हमने क्या ले लिया, एक आपका एनिलीन है, क्या है आपका एनिलीन, एनिलीन है आपका, प्लस इसका क्या कर दिया है, ऑक्सीडेशन कर दिया, किसकी उपस्थिति में, जिंक या सोडियम नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। तो इनकी उपस्थिति में इनका ऑक्सीडेशन कर दिया है, ठीक। तो ऑक्सीडेशन मतलब इसके दो मॉलिक्यूल ले लो, यहाँ से क्या हो जाएगा आपका N H two, N H two लगा हुआ है, N H two, N H two, देखो इसका क्या होगा, कुछ इस तरह से हमने लेने हैं, एक एन एच टू और दूसरा हमने कुछ इधर से ले लेना है, ठीक है, एन एच और एच, ठीक। अब यहाँ से क्या होगा, ऑक्सीडेशन मतलब कि आपका ऑक्सीजन यहाँ से और दो हाइड्रोजन आपके यहाँ से निकल जाएंगे, ठीक है, यानी कि आपके दो हाइड्रोजन जो है यहाँ से निकल जाएंगे, ठीक। तो ये क्या हो गया, इसका ऑक्सीडेशन हो गया, ठीक है। और ये क्या करेगा, ऑक्सीजन देगा, तो यहाँ से हाइड्रोजन आपके निकलेंगे, ठीक है। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, ऑक्सीजन का जुड़ना या हाइड्रोजन का निकलना, तो यहाँ से आपके दो हाइड्रोजन जो निकल जाएंगे और नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में क्या आ जाएगा, आपका बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। इन दोनों नाइट्रोजन के बीच में आपका बॉन्ड बन जाएगा। अब देखो बन गया, लेकिन अब करना क्या है, अब जो हाइड्रोजन यहाँ से निकले थे वो हाइड्रोजन आपके दोबारा से इसमें डालने, तो कहते हैं आपकी बेंजीडीन पुनर्विन्यास, बेंजीन का आप क्या करना है, रीअरेंजमेंट करना है, ठीक है, या उसका पुनर्विन्यास हमें कर देना है। तो पुनर्विन्यास मतलब कि जैसा कि पहले उसका विन्यास था, कैसा था, जैसा इसका विन्यास पहले था, अब हमें इसी फॉर्म में इसको लिख देनी है। तो यहाँ पर दो आपके हाइड्रोजन है, ठीक है, कितने हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है। तो ये दो हाइड्रोजन हमने क्या करना है कि इसके बीच में अगर जब आप बॉन्ड को तोड़ोगे, ठीक है, इसके बीच का जब आप बॉन्ड तोड़ोगे तो क्या होगा, तो भी जुड़ेगा अभी तो किसी दूसरी जगह से जुड़ेगा, मान लो इस वाले कार्बन से ये जुड़ रहा है, तो यहाँ से जब बॉन्ड टूटेगा तो इसको भी एक एक हाइड्रोजन चाहिए होगा ना, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, तभी तो N H two N H two होगा। तो ये दोनों बॉन्ड टूटेंगे और इसका क्या हो जाएगा, अब रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन जुड़ रहा है, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन एच टू आपका, और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा आपका एन एच टू हो जाएगा। तो इसलिए क्या हो जाएगा, इन दोनों के बीच में आपका एक बॉन्ड बन जाएगा और ये दोनों जगह पर जो बनेगा आपका, ये क्या बन जाएगा, बेंजीडीन। क्या बन जाएगा, बेंजीडीन का फॉर्मेशन यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है। अब ये बन गया आपका बेंजीडीन। याद कर लेना बेंजीडीन का स्ट्रक्चर कैसा होता है। आपको दो, दो आपको बेंजीन रिंग बनानी है और दोनों साइड में सेम पोजीशन पे क्या कर देना है, एन एच टू ग्रुप लगा देना है, ठीक है। कह रहा है यह एक प्रत्यक्ष डाई है। कैसा है, यह आपका एक, यह एक प्रत्यक्ष रंजक या प्रत्यक्ष डाई है, मतलब डायरेक्ट डाई, सीधे हम इसको कपड़ों पर इस्तेमाल कर सकते हैं या सीधे इससे जो है कपड़े आपके कलर हो जाते हैं। कह रहा है इसका सोडियम लवण कॉटन को लाल रंग प्रदान करता है। इसका जो सोडियम लवण होता है, कौन सा होता है, सोडियम लवण, अभी जो हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है, एस ओ थ्री और एन ए वाला, ठीक है, डाई सोडियम लवण जो होता है वो क्या करता है, अभी कॉटन को लाल रंग प्रदान होता है। जो लाल रंग का आपका कॉटन का कपड़ा होता है उसमें क्या लगा रहता है आपका, डाई सोडियम, ठीक है, क्या लगा रहता है, डाई सोडियम। कह रहा है यह एक अच्छा रंजक नहीं है, लेकिन यह एक कैसा है, यह एक अच्छा रंजक नहीं है या यह एक गुड डाई नहीं है, ठीक है, ये एक अच्छी डाई नहीं है क्योंकि अम्ल द्वारा इसका रंग हल्का हो जाता है। अभी देखा था कि एसिड में इसका रंग कैसा हो जाता है, लाल से नीला हो जाता है, ठीक है, कैसा हो जाता है, लाल से नीला हो जाता है। कब, जब ये एसिड की उपस्थिति में आता है या इस पर एसिड का प्रभाव होता है, ठीक है। तो ये कह सकते हैं कि ये एक अच्छा डाई नहीं है, लेकिन क्या करता है, जो डाई सोडियम, सोडियम लवण है ये कॉटन को लाल रंग प्रदान करता है। यह अच्छा डाई नहीं है क्योंकि अम्ल के माध्यम में आने पर इसका रंग कैसा हो जाता है, हल्का हो जाता है, ठीक है, कैसा हो जाता है, हल्का हो जाता है। तो ये तो था आपका कांगो रेड डाई। क्या था आपका, Congo red dye, Congo red dye, ठीक है, जो कि एक प्रकार का आपका क्या है, रंजक है, कपड़ों को रंगने वाला, ठीक है। तो I hope कि आपको कांगो रेड डाई समझ में आया होगा। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video, और अब अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। थैंक्स।